नमस्कार दोस्तों, हमारे Chamatkari Anubhav चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे आपको हमारी लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे।
हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, जन्म उत्सव पर्व 11 अगस्त या 12 अगस्त को है। आखिर कब मनाई जाएगी जन्माष्टमी? हर कंफ्यूजन को करें दूर। भगवान श्री कृष्ण का जन्म अष्टमी तिथि को रोहिणी नक्षत्र में हुआ था, लेकिन कई बार ऐसी स्थिति बन जाती है कि अष्टमी तिथि और रोहिणी नक्षत्र दोनों एक ही दिन नहीं होते हैं। इस बार भी श्री कृष्ण जन्माष्टमी की तिथि और नक्षत्र एक साथ नहीं मिल रहे हैं। 11 अगस्त को सुबह नौ बजकर सात मिनट के बाद अष्टमी तिथि का आरंभ हो जाएगा, जो 12 अगस्त को ग्यारह बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। वहीं नौ रोहिणी नक्षत्र का आरंभ 13 अगस्त को सुबह तीन बजकर सत्ताईस मिनट से पाँच बजकर बाईस मिनट तक रहेगा। शास्त्रों में इस तरह की उलझन के लिए एक आसान सा उपाय बताया गया है कि गृहस्थ को उस दिन व्रत रखना चाहिए जिस रात को अष्टमी तिथि लग रही है। पंचांग के अनुसार 11 अगस्त दिन मंगलवार को जन्माष्टमी मनाई जाएगी। गृहस्थ आश्रम के लोगों को अष्टमी का पर्व मनाना सही रहेगा, क्योंकि 11 की रात को अष्टमी है। गृहस्थ लोग रात में चंद्रमा को आराध्य दे, दान और जागरण कीर्तन करें और 12 अगस्त को व्रत का पारण करें और कृष्ण उत्सव धूमधाम से मनाएं, जो कि श्रेष्ठ एवं उत्तम रहेगा। वही जो लोग वैष्णव व साधु संत हैं उनको 12 अगस्त को व्रत रखना चाहिए। 12 अगस्त को सुबह ग्यारह बजकर सत्रह मिनट तक अष्टमी तिथि रहेगी और उसके बाद नवमी लग जाएगी। ब्राह्मण पुराण का कथन है कि कलयुग में भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी में आठवें अट्ठाईसवें युग में देवकी के पुत्र श्री कृष्ण पैदा हुए थे। यदि दिन या रात में काला मात्र भी रोहिणी न हो तो विशेषकर चंद्रमा से मिली रात्रि में इस व्रत को करें। भविष्य पुराण का वचन है कि श्रावण मास के शुक्ल पक्ष में कृष्ण जन्माष्टमी व्रत को जो भी मनुष्य नहीं करता वह क्रूर राक्षस होता है। केवल अष्टमी तिथि में ही उपवास करना कहा गया है। यदि वही तिथि रोहिणी नक्षत्र में युक्त हो तो जयंती से संबोधित किया जाएगा। बहन पुराण का वचन है कि कृष्ण पक्ष के जन्माष्टमी में यदि एक कला भी रोहिणी नक्षत्र हो तो उसको जयंती नाम से ही संबोधित किया जाएगा, अतः उसमें प्रयत्न से उपवास करना चाहिए।
इंद्र ने कहा, हे ब्राह्मण पुत्र, हे मुनियों में श्रेष्ठ, सभी शास्त्रों के ज्ञाता, हे देव व्रतों में उत्तम उस व्रत को बताएँ जिस व्रत से मनुष्य को मुक्ति लाभ प्राप्त होता है। हे ब्राह्मण, उस प्राणियों को भोग में भोग व मोक्ष भी प्राप्त हो जाएगा। इंद्र की बातों को सुनकर नारद जी ने कहा, त्रेता युग के अंत में और द्वापर युग के प्रारंभ समय में निंदित कर्म को करने वाला कंस नाम का एक अत्यंत पापी दैत्य हुआ था। उस दुष्ट व नीच कर्मी दुराचारी कंस की देवकी नाम की एक सुंदर बहन थी। देवकी के गर्भ से उत्पन्न आठवां पुत्र कंस का वध करेगा। नारद जी की बातें सुनकर इंद्र ने कहा, हे महामते, उस दुराचारी कंस की कथा का विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। क्या यह संभव है कि देवकी के गर्भ से उत्पन्न आठवां पुत्र उन अपने मामा कंस की हत्या करेगा? इंद्र की संदेह भरी बातों को सुनकर नारद जी ने कहा, हे आदित्य पुत्र इंद्र, एक समय की बात है, उस दुष्ट कंस ने एक ज्योतिषी से पूछा कि ब्राह्मणों में श्रेष्ठ ज्योतिर्वाद मेरी मृत्यु किस प्रकार और किसके हाथों होगी? ज्योतिष बोले, हे दानवों में श्रेष्ठ कंस, वासुदेव की धर्मपत्नी देवकी जो वाट वाकपटु है और आपकी बहन भी है, उसी के गर्भ से उत्पन्न उसका आठवां पुत्र जो कि शत्रुओं को भी पराजित कर इस संसार में कृष्ण के नाम से विख्यात होगा, वही एक समय सूर्योदय काल में आपका वध करेगा। ज्योतिष की बातें सुनकर कंस ने कहा, है दैवज, बुद्धिमानों में आग्रहण, अब आप यह बताएँ कि देवकी का आठवां पुत्र किस मास में किस दिन मेरा वध करेगा। ज्योतिष बोले, हे महाराज, माघ मास की शुक्ल पक्ष की तिथि को सोलह कलाओं से पूर्ण श्री कृष्ण से आपका युद्ध होगा, उसी युद्ध में वो आपका वध करेगा। इसलिए हे महाराज, आप अपनी रक्षा यत्न पूर्वक करें। इतना बात बताने के पश्चात नारद जी ने इंद्र से कहा, ज्योतिषी द्वारा बताए गए इस समय पर ही कंस की मृत्यु कृष्ण के हाथ निसंदेह होगी। तब इंद्र ने कहा, हे मुनि, उस दुराचारी कंस की कथा का वर्णन कीजिए और बताइए कि कृष्ण का जन्म कैसे होगा तथा कंस की मृत्यु कृष्ण द्वारा किस प्रकार होगी। इंद्र की बातों को सुनकर नारद जी ने पुनः कथा प्रारंभ किया। उस दुराचारी कंस ने अपने एक द्वारपाल से कहा, मेरी इस प्राणों से प्रिय बहन की पूर्ण सुरक्षा करना। द्वारपाल ने कहा, ऐसा ही होगा। कंस के जाने के पश्चात उसकी बहन छो, छोटी बहन दुखित होते हुए जल लेने के लिए बाहर घड़ा लेकर तालाब पर गई। उस तालाब के किनारे एक घनघोर वृक्ष के नीचे बैठकर देवकी रोने लगी। उसी समय एक सुंदर स्त्री, जिसका नाम यशोदा था, उसने आकर देवकी से प्रिय वाणी में कहा, हे कांते, इस प्रकार तुम क्यों विलाप कर रही हो? अपने रोने का कारण मुझसे बताओ। तब दुखित देवकी ने यशोदा से कहा, हे बहन, नीच कर्मों से आसक्त दुराचारी मेरा ज्येष्ठ भ्राता कंस है। उस दुष्ट भ्राता ने मेरे कई पुत्रों का वध कर दिया है। इस समय मेरे गर्भ में आठवां पुत्र है, वह इसका भी वध कर डालेगा। इस बात इस बात का किसी भी प्रकार का संशय या संदेह नहीं है। उसकी मृत्यु अवश्य होगी, क्योंकि मेरे ज्येष्ठ भ्राता को भय है कि मेरे आठवें पुत्र से उसकी मृत्यु अवश्य होगी। देवकी की बातें सुनकर यशोदा ने कहा, हे बहन, विलाप मत करो, मैं भी गर्भवती हूँ। यदि मुझे कन्या हुई तो तुम अपने पुत्र के बदले में उस कन्या को ले लेना। इस प्रकार तुम्हारा पुत्र कंस के हाथों मारा नहीं जाएगा। कंस ने अपने द्वारपाल से पूछा, देवकी कहाँ है? इस समय वह दिखाई नहीं दे रही है। तब द्वारपाल ने कंस से नरवाणी में कहा, हे महाराज, आपकी बहन जल लेने तालाब पर गई हुई है। यह सुनते ही कंस क्रोधित हो उठा और उसने द्वारपाल को उसी स्थान पर जाने को कहा जहाँ वह गई हुई है। द्वारपाल की दृष्टि तालाब के पास देवकी पर पड़ी। तब उसने कहा कि आप किस कारण से यहाँ आई हैं? उसकी बातें सुनकर देवकी ने कहा कि मेरे गृह में जल नहीं था जिसे लेने मैं जलाशय पर आई हूँ। इसके पश्चात देवकी अपने गृह की ओर चली गई। कंस ने पुनः द्वारपाल से कहा कि इस गृह में मेरी बहन की तुम पूर्णता रक्षा करो। अब कंस को इतना भय लगने लगा कि गृह के भीतर दरवाजों में विशाल ताले बंद करवा दिया और दरवाजे के बाहर दैत्यों और राक्षसों को पहरेदारी के लिए नियुक्त कर दिया। कंस हर प्रकार से अपने प्राणों को बचाने का प्रयास कर रहा था। एक समय सिंह राशि के सूर्य और आकाश मंडल में जलधारी मेघों ने अपने प्रभुत्व स्थापित किया। भादो मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को घनघोर अर्धरात्रि थी। उस समय चंद्रमा भी वृष राशि में था। रोहिणी नक्षत्र बुधवार के दिन सौभाग्योदय से संयुक्त चंद्रमा के आधी रात में उदय होने पर आधी रात के उत, के उत्तर एक घड़ी जब हो जाए तो श्रुति स्मृति पुराणोक्त फल निसंदेह प्राप्त होगा। इस प्रकार बताते हुए नारद जी ने इंद्र से कहा, ऐसे विजय नामक शुभ मुहूर्त में श्री कृष्ण का जन्म हुआ और श्री कृष्ण के प्रभाव से ही उसी क्षण बंदी गृह के दरवाजे स्वयं खुल गए। द्वार पर पहरा देने वाले पहरेदार राक्षस सभी मूर्छित हो गए। देवकी ने उसी क्षण अपने पति वासुदेव से कहा कि हे स्वामी, आप निंद्रा निंद्रा को त्याग करें और मेरे इस आठवें पुत्र को गोकुल में ले जाए। वहाँ इस पुत्र को नंद गोपी की धर्म गोप की धर्म पत्नी यशोदा को दे दें। उस समय यमुना जी पूर्ण रूप से बाढ़ग्रस्त थी, किंतु जब वासुदेव बालक कृष्ण को सूप में लेकर यमुना जी को पार करने के लिए उतरे, उसी समय उसी समय बालक के चरणों का स्पर्श होते ही यमुना जी अपने पूर्व स्थिर रूप में आ गई। किसी प्रकार इस किसी प्रकार वासुदेव जी गोकुल पहुँचे और नंद के गृह में प्रवेश कर उन्होंने अपना पुत्र तत्काल उन्हें दे दिया और उसके बदले में उनकी कन्या ले ली। वह तत्क्षण वहाँ से वापस आकर कंस के बंदी गृह में पहुँच गए। प्रातःकाल जब सभी राक्षस पहरेदार निंद्रा से जगे तो कंस ने द्वारपाल से पूछा कि अब देवकी के गर्भ से क्या हुआ, इस बात का पता लगाकर मुझे बताओ। द्वारपालों ने महाराज की आज्ञा को मानते हुए कारागार में जाकर देखा तो वहाँ देवकी की गोद में एक कन्या थी, जिसे देखकर द्वारपाल ने कंस को सूचित किया, किंतु कंस को तो उस कन्या से भय होने लगा। अतः वह स्वयं कारागार में गया और उसने देवकी की गोद में कन्या को झपट लिया और उसे एक पत्थर की चट्टान पर पटक दिया। किंतु वह कन्या विष्णु की माया और आकाश की ओर चली गई और अंतरिक्ष में जाकर विद्युत के रूप में परिमाणित हो गई। उसने कंस से कहा, हे दुष्ट, तुझ तुझे मारने वाला गोकुल में नंद के गृह में उत्पन्न हो चुका है और उसी से तेरी मृत्यु निश्चित है। मेरा नाम तो वैष्णवी है, मैं संसार के कर्ता भगवान विष्णु की माया से उत्पन्न हुई हूँ। इतना कहकर वह स्वर्ग की ओर चली गई। उस आकाशवाणी को सुनकर कंस क्रोधित हो उठा। उसने नंद जी के गृह में पूतना नाम की राक्षसी को कृष्ण का वध करने के लिए भेजा, किंतु जब वह राक्षसी कृष्ण को स्तनपान कराने लगी तो कृष्ण ने अपने उसके स्तन से उसके प्राणों को खींच लिया और वहीं राक्षसी कृष्ण कृष्ण कहते हुए मृत्यु को प्राप्त हो गई। जब कंस को पूतना की मृत्यु का समाचार प्राप्त हुआ तो उसने कृष्ण का वध करने के लिए क्रमशः केसी नामक दैत्य को अश्व के रूप में उसके पश्चात अरिष्ट नाम के दैत्य को बैल के रूप में भेजा, किंतु ये दोनों भी कृष्ण के हाथों ही मृत्यु को प्राप्त हुए। इसके पश्चात कंस ने कालाख्या नामक दैत्य को कौए के रूप में भेजा, किंतु वह भी कृष्ण के हाथों मारा गया। अपने बलवान राक्षसों की मृत्यु के आघात से कंस अत्यधिक भयभीत हो गया। उसने द्वारपालों की आज्ञा दी कि नंद को तत्काल मेरे समक्ष प्रस्तुत करो। द्वारपाल नंद को लेकर जब उपस्थित हुए तब कंस ने नंद जी से कहा कि यदि तुम्हें अपने प्राणों को बचाना है तो प्राजित परिजात के पुष्प ले आओ, यदि तुम नहीं ला पाए तो तुम्हारा वध निश्चित है। कंस की बातों को सुनकर नंद ने ऐसा ही होगा कहा और अपने गृह की ओर चले गए। घर आकर उन्होंने संपूर्ण वृत्तांत अपनी पत्नी यशोदा को सुनाया, जिसे श्री कृष्ण भी सुन रहे थे। एक दिन श्री कृष्ण अपने मित्रों के साथ यमुना नदी के किनारे गेंद खेल रहे थे और अचानक स्वयं ने ही गेंद को यमुना में फेंक दिया। यमुना में गेंद फेंकने का मुख्य उद्देश्य यही था कि वे किसी भी प्रकार परिजात पुष्पों को लेकर अपने ले आएंगे। वह कदम के वृक्ष पर चढ़कर यमुना में कूद पड़े। कृष्ण के यमुना में कूदने का समाचार श्रीधर नामक गोपाल ने यशोदा को सुनाया। यह सुनकर यशोदा भागती हुई यमुना नदी के किनारे आ पहुंची और उसने यमुना नदी की प्रार्थना करते हुए कहा, हे यमुना, यदि मैं बालक को देखूंगी तो भाद्रपद मास की रोहिणी युक्त अष्टमी का व्रत अवश्य करूंगी, क्योंकि दयादान सज्जन प्राणी ब्राह्मण कुल में जन्म, रोहिणी युक्त अष्टमी, गंगा जल, एकादशी, गया श्राद्ध और रोहिणी व्रत में सभी दुर्लभ हैं। हजारों अश्वमेघ यज्ञ, शास्त्रों, रा, राजसूय यज्ञ, दान, तीर्थ और व्रत करने से जो फल प्राप्त होता है वह सब कृष्ण अष्टमी से व्रत को करने से प्राप्त होता हो जाता है। यह बात नारद ऋषि ने इंद्र से कही। इंद्र ने कहा, हे मुनियों में श्रेष्ठ नारद, यमुना नदी में कूदने के बाद उस बाल रूपी कृष्ण ने पाताल में जाकर क्या किया, यह संपूर्ण वृतांत भी बताएं। नारद ने कहा, हे इंद्र, पाताल में उस बालक के नागराज बालक से नागराज की पत्नी ने कहा कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, कहाँ से आए हो, यहाँ आने का क्या प्रयोजन है। नागपत्नी बोली, हे कृष्ण, क्या तूने धृत क्रीड़ा की है जिसमें अपना समस्त धन हार गया है? यदि यह बात ठीक है तो कंकड़ मुकुट और मणियों का हार लेकर अपने गृह में चले जाओ, क्योंकि इस समय मेरे मेरे स्वामी शयन कर रहे हैं, यदि वो उठ गए तो वह तुम्हारा भक्षण कर जाएंगे। नागपत्नी की बातें सुनकर कृष्ण ने कहा, हे कांते, मैं किस प्रयोजन से यहाँ आया हूँ यह वृतांत मैं तुम्हें बताता हूँ, समझ लो। कल कालिया नाग के मस्तक को कंस के साथ दूत में हार चुका हूँ और वही लेने में यहाँ आया हूँ। बालक कृष्ण की इस बात को सुनकर नाग पत्नी अत्यंत क्रोधित हो उठी और अपने सोए हुए पति को उठाते हुए उसने कहा, हे स्वामी, आपको घर या शत्रु आपके घर यह शत्रु आया है, अतः आप इसका हनन कीजिए। अपनी स्वामिनी की बातों को सुनकर कालिया नाग निद्रा अवस्था से जाग पड़ा और बालक कृष्ण से युद्ध करने लगा। इस युद्ध में कृष्ण को मूर्छा आ गई। उसी मूर्छा को दूर करने के लिए उन्होंने गरुड़ का स्मरण किया। स्मरण होते ही गरुड़ वहां आ गए। कृष्ण श्री कृष्ण अब गरुड़ पर चढ़कर कालिया नाग से युद्ध करने लगे और उन्होंने कालिया नाग को युद्ध में पराजित कर दिया। अब कालिया नाग ने भली भांति जान लिया कि जान लिया था कि मैं जिनसे युद्ध कर रहा हूँ वह भगवान विष्णु के अवतार श्री कृष्ण ही हैं। अतः उन्होंने कृष्ण के चरणों में साष्टांग प्रणाम किया और पारिजात से उत्पन्न बहुत से पुष्पों को मुकुट पर मुकुट पर रख कर कृष्ण को भेंट किया। जब कृष्ण चलने को हुए तब कालिया नाग की पत्नी ने कहा, हे स्वामी, मैं कृष्ण को नहीं जान पाई। हे जनार्दन, मंत्र रहित, क्रिया रहित, भक्ति भाव रहित मेरी रक्षा कीजिए। हे प्रभु, मेरे स्वामी मुझे वापस दे दो दे दें। तब श्री कृष्ण ने कहा, हे सर्पणी, दैत्यों में जो सबसे बलवान है उस कंस के सामने मैं तेरे पति को ले जाकर छोड़ दूंगा, अन्यथा तुम अपने गृह को चली जाओ। अब श्री कृष्ण कालिया नाग के फन पर नृत्य करते हुए यमुना के ऊपर आ गए। तदनंतर कालिया की पुकार से तीनों लोक कंपायमान हो गए। अब कृष्ण कंस कंस की मथुरा नगरी को चल दिए। वहाँ कमल पुष्पों को देखकर यमुना काले यम यमुना के मध्य जलाशय में वह कालिया नाग सर्प कालिया सर्प भी चला गया। इधर कंस भी विस्मित हो गया तथा कृष्ण प्रसन्नचित्त होकर गोकुल लौट गए। उन्होंने गोकुल आने पर उनकी माता यशोदा ने विभिन्न प्रकार से उत्सव किया। अब इंद्र नारद जी से पूछे, हे महामुने, संसार के प्राणी बालक श्री कृष्ण के आने पर अत्यधिक आनंदित हुए। आखिर श्री कृष्ण ने क्या क्या चरित्र किया, वह सभी आप मुझे बताने की कृपा करें। नारद जी ने इंद्र से कहा, मन को हराने वाला मथुरा नगर यमुना नदी के दक्षिण भाग में स्थित वहाँ कंस का महाबलशाली भाई चारुण रहता था। उस चारुण ने श्री कृष्ण के मलय युद्ध की घोषणा की गई है। इंद्र, कृष्ण एक चारुण का मलय वध अत्यंत आश्चर्यजनक था। चारुण की अपेक्षा कृष्ण बाल रूप में थे। में भेरी शंख और मृदंग के शब्दों के साथ कंस और केसी इस युद्ध को मथुरा की जनसभा के मध्य देख रहे थे। श्री कृष्ण को अपने पैरों को चारुण के गले में फंसाकर उसका वध कर दिया। चारुण की मृत्यु के पश्चात उनका मलय युद्ध केसी के साथ हुआ। अति अंत में केसी भी युद्ध में श्री कृष्ण के द्वारा मारा गया। केसी के मृत्यु उपरांत मलय युद्ध देख रहे सभी प्राणी श्री कृष्ण की जय जयकार करने लगे। बालक कृष्ण द्वारा चारुण और केसी का वध होना कंस के लिए अत्यंत हृदय विदारक था। अतः उसने सैनिकों को बुलाकर उन्हें आज्ञा दी कि तुम सभी अस्त्र शस्त्रों से सुसज्जित होकर कृष्ण से युद्ध करो। हे इंद्र, उसी उसी क्षण श्री कृष्ण ने गरुड़, बलराम तथा सुदर्शन चक्र का ध्यान किया, जिसके परिणाम स्वरूप बाल बलदेव जी सुदर्शन चक्र लेकर गरुड़ और अरुण हो होकर आए। उन्हें आता देख बालक कृष्ण ने सुदर्शन चक्र को उनके उनसे लेकर स्वयं गरुड़ की पीठ पर बैठकर न जाने कितने राक्षसों और दैत्यों का वध कर दिया, कितनों के शरीर अंग भंग कर दिए। इस युद्ध में श्री कृष्ण और बल बलदेव ने असंख्य दैत्यों का वध किया। बलराम जी ने अपने आयुध शस्त्र हल से और कृष्ण ने सुदर्शन चक्र से माघ मास की शुक्ल पक्ष के सप्तमी को विशाल दैत्यों के समूह का सर्वनाश कर दिया। जब अंत में केवल दुराचारी कंस ही बच गया तो कृष्ण ने कहा, हे दुष्ट अधर्मी दुराचारी, अब मैं इस महायुद्ध स्थल पर तुमसे तुझसे युद्ध कर तथा तेरा वध कर इस संसार को तुझसे मुक्त कराऊंगा। यह कहते हुए श्री कृष्ण ने उसके केशों को पकड़ लिया और कंस को घुमाकर पृथ्वी पर पटक दिया, जिससे वह मृत्यु को प्राप्त हो गया। कंस के मरने पर देवताओं ने शंख घोष व पुष्प वृष्टि की। वहाँ उपस्थित समुदाय श्री कृष्ण की जय जयकार कर रहा था। कंस की मृत्यु पर नंद, देवकी, वासुदेव, यशोदा और इस संसार के सभी प्राणियों ने हर्ष पर्व मनाया। इस कथा को सुनने के पश्चात नारद जी ने कहा, हे ऋषि, इस इंद्र इंद्र ने नारद से कहा, हे ऋषि, इस कृष्ण जन्माष्टमी का पूर्ण विधान बताएं एवं इसके करने से क्या पुण्य प्राप्त होता है, इसके करने की क्या विधि है। नारद जी ने कहा, हे इंद्र, भाद्रपद मास की कृष्ण जन्माष्टमी को इस व्रत को करना चाहिए। उस दिन ब्रह्मचर्य आदि नियमों का पालन करते हुए श्री कृष्ण का स्थापन करना चाहिए। सर्वप्रथम श्री कृष्ण की मूर्ति स्वर्ण कलश के ऊपर स्थापित कर चंदन, धूप, पुष्प, कमल पुष्प आदि के आदि से श्री कृष्ण की को प्रतिमा वस्त्र से वेष्टित कर विधि पूर्वक अर्चन करें। गुरुज छोटी पीतल और सौंठ को श्री कृष्ण के आ, आ, आगे अलग अलग रखें। इसके पश्चात भगवान विष्णु के दस रूपों को देवकी सहित स्थापित करें। हरि के संदिग्ध में भगवान विष्णु के दस अवतारों गोपिका, यशोदा, वासुदेव, नंद, बलदेव, देवकी, गाय गायों, वत्स, कालिया, यमुना नदी, गोपगण और गोपुत्रों का पूजन करें। इसके पश्चात आठवें वर्ष की समाप्ति पर इस महत्वपूर्ण व्रत का उद्यापन कर्म भी करें। यथाशक्ति विधान द्वारा श्री कृष्ण स्वर्ण प्रतिमा बनाएं। इसके पश्चात मत्स्य कूर्म इस मंत्र द्वारा अनार्जित करें। आश्चर्य ब्रह्म आचार्य ब्रह्मा तथा आठ ऋषियों का वैदिक रीति से वर्ण करें। प्रतिदिन ब्राह्मण को दक्षिणा और भोजन देकर प्रसन्न करें। उपवास के पूर्व रात्रि को हल्का भोजन करें और ब्रह्मचर्य का पालन करें। उपवास के दिन प्रातःकाल स्नान करके और नित्य कर्मों से नियुक्त हो जाएं। और इसके पश्चात सूर्य, सोम, यम, काल, संधि, भूत, पवन, विख्यात, भूमि, आकाश, गेचर, अमर और ब्रह्मादि को नमस्कार कर पूर्व या उत्तर मुख बैठें। इसके बाद जल, फल, कुश और गंध लेकर संकल्प करें। ममा खिलाफ पाप प्रदर्शनम पूर्वक सर्वाभीष्ट सिद्धये श्री कृष्ण जन्माष्टमी व्रत महम करिष्ये। अब अध्याय के समय समय काले तिलों काले तिलों को जल में स्नान कर देवकी जी के लिए सूत ग्राह्य क्रिया नियत करें। तत्पश्चात भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति या चित्र स्थापित करें। मूर्ति में बालक श्री कृष्ण को स्तनपान कराती हुई देवकी और लक्ष्मी जी उनके चरणों में स्पर्श किए हो अथवा ऐसे ही भाव हो। इसके बाद विधि विधान से पूजा करें। पूजन में देवकी, वासुदेव, बलदेव, नंद, यशोदा और लक्ष्मी, इन सब का नाम क्रमशः लेना चाहिए। निम्न मत फिर इस मंत्र का उच्चारण करें, पुष्पांजलि अर्पण करें। ब्राह्मणे देव जननी तो त्वया जास्तो वामना वासुदेवात तथा कृष्ण कृष्णो नमस्तुते नमो नमः। सुपुत्र ध्यातम प्रदातम मे गृहणम नमस्तुते। अतः अंत में प्रसाद वितरण कर भजन कीर्तन करते हुए रात्रि में जागरण करें। जो व्यक्ति जन्माष्टमी के व्रत को करता है वह ऐश्वर्य और मुक्ति को प्राप्त करता है। आयु कृत यश लाभ पुत्र और पौत्र को प्राप्त कर इसी जन्म में सभी प्रकार के सुखों को भोग कर अंत में मोक्ष को प्राप्त करता है। जो मनुष्य भक्ति भाव से श्री कृष्ण की कथा को सुनते हैं उनके समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं, वो उत्तम गति को प्राप्त होते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो अपने परिवारजनों और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ओम नमः शिवाय।